हेलो दोस्तों, मैं हूँ दिशा और आज मैं आपके लिए लेकर आएं नहीं एक अत्यांत रोचक जानकारी जो है बथुआ के बारे में बथुआ खाएं, कब्ज और पत्थरी से निजात पाएं प्रिप्या इस वीडियो को पूरा देखे ताकि आपको बथुआ के बारे में पूरी जानकारी मिल सके हरी पत्तेदार और पॉष्टिक सबजियों में बथुआ का नाम भी शुमार है बथुए में मौजूद पोशक तत्व आपको कई बीमारियों से निजात दिलाने में मदद करते हैं साथ ही शरीर को पोशन भी देते हैं यानि यह केवल स्वाध ही नहीं बलकी सेहत के लिहाज से भी बहुत फाइदेमंद होता है बथुआ कई औशधिय गुनों से भरपूर होता है डाक्टरों के मुताबिक बथुआ को खाने में किसी न किसी रूप में शामिल जरूर करना चाहिए यह स्वास्थ्य के लिए काफी फाइदेमंद होता है इसमें आयरन प्रचोर मात्रा में पाया जाता है इसके साग को नियमित खाने से कई रोगों को जरसे समाप्त किया जा सकता है इससे गुर्दे में पथरी होने का खत्रा काफी कम हो जाता है गैस पेट में दर्द और कब्ज की समस्या भी दूर रो जाती है इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि कैसे बथुआ खाने से पत्री और कब्ज की समस्या से राहत मिलती है। आए हम आपको बथुआ के गुनों के बारे में बताते हैं। बथुआ खाने के स्वास्थ हिलाब 1. पेट के कीरे मारने में मददकार कच्चे बथुआ के एक कप रस में थोड़ा सा नमक मिलाकर प्रते दिन लेने से पेट के कीरे मर जाते हैं। 2. गुर्दा, मुत्राशय और पेशाब के रोगों में मदद गुर्दा, मुत्राशय और पेशाब के रोगों में बथुआ का रस पीने से काफी लाब मिलता है 3. पेशाब के जलन में राहत बथुआ को उबाल कर इसके रस में नमक और जीरा मिला कर पीने से पेशाब में जलन और दर्द नहीं होता 4. सिर को साफ रखने में मददगार सिर में अगर जुए हूं तो बथुआ को उबाल कर इसके पानी से सिर धुए जुए मल जाएंगे और सिर भी साफ हो जाएगा 5. चर्म रोग में मदगार सफेद दाग, दाद, खुजी, फोड़े और चर्म रोगों में बथुआ को प्रते दिन उबाल कर इसका रस पीना चाहिए। 6. मलेरिया, बुखार में मददगार बथुआ का रस मलेरिया, बुखार और कालाजार संक्रामक रोगों में भी फाइदे मंद होता है। 7. कबज में राहत, कबज के रोगियों को तो इसका नियमित रूप से सेवन करना चाहिए। कुछ हफ़तों तक नियमित रूप से खाने से कबज की समस्या समाप्त हो जाती है। 8. राहता बनाने में उप्योगी। बथुआ को साग के तौर पर खाना पसंद नहों तो इसका राहता बना कर खाए। 9. पथ्री का रामबार निलाज। पथ्री हुने पर एक गिलास कच्चे बथुआ के रस में शक्कर को मिला कर रोट प्ली। पथ्री तूट कर बाहर निकल आएगी। 10. मून संबंधित बिमारियों में मदगार। 10. मून की बिमारियों जैसे मून का अलसर, सांसों में दुर्गन धाना, दातों से संबंधित रोग आदी समस्याएं हुने पर बथुए की पत्तियों को चबाना फाइदे मंद हो सकता है। इससे पाईरिया में भी लाब होता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर कोई संबेश हो तो कमेंट जरूर करें। अगर मेरा ये संबेश आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें। किसी और जरूरत मंद लोगों को ये संबेश जरूर शेर करें ताकि और हाँ सब्सक्राइब करना न भूले जिससे की आपको स्वास्थे संबंधित जानकारी मिलती रहे। मिलते हैं अगले ऐसे ही स्वास्थे से जुड़ी जानकारियों के साथ। आप रखें अपना ख्यार। अलविदा।